आयु से संबंधित प्रश्न पार्ट थ्री, अगर पार्ट वन पार्ट टू नहीं देखे होंगे तो जरूर देखिएगा। आज पढ़ेंगे टाइप थ्री। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले प्रश्न को समझिए। उन्नीस नंबर प्रश्न है, पंद्रह वर्ष बाद एक आदमी उसे चार गुना बड़ा हो जाएगा जितना वह पंद्रह वर्ष पूर्व था, उसकी वर्तमान आयु क्या है? वेरी सिंपल प्रश्न है। सबसे पहले प्रश्न को समझने का प्रयास करिएगा। तो इसमें क्या बोला है, पंद्रह वर्ष बाद एक आदमी उससे चार गुना बड़ा हो जाएगा जितना वह पंद्रह वर्ष पूर्व था। कहने का मतलब है कि मान के चलते हैं कि पंद्रह वर्ष पूर्व एक था, यहाँ पर समझिएगा, पंद्रह वर्ष पूर्व एक था तो पंद्रह वर्ष बाद कितना हो जाएगा, चार गुना, यानी कि चार हो जाएगा। ये आपने रेशियो लिख लिया, मैंने रेशियो मेथड से बहुत ही आसान तरीका से बताया है। अगर आप इसको सीख लेंगे तो फिर कभी कोई दिक्कत नहीं होगा। ये पंद्रह वर्ष पहले का है और ये पंद्रह वर्ष बाद का है, यानी कि पंद्रह वर्ष बाद क्या हो जाएगा, चार गुना। तो पंद्रह वर्ष पहले कितना था, यानी कि एक था। क्लियर है ना। अब यहाँ पर समझिएगा, तो पंद्रह वर्ष पूर्व और पंद्रह वर्ष बाद लिखा हुआ है, तो बगल में इधर भी पंद्रह लिख लीजिए और इधर भी पंद्रह लिख लीजिए, ठीक है। अब क्या करेंगे, तो यहाँ पर आपको अंतर लेके चलना है। तो एक और चार में कितने का अंतर है, यानी कि तीन का अंतर है। तो तीन का अंतर है, तो आपको क्या करना है, ये पंद्रह और ये पंद्रह को जोड़ देना है, तो पंद्रह दूना तीस हो जाएगा। यहाँ पर आ गया है तीस, एक अंतर में निकालेंगे तो कितना हो जाएगा, तीन से तीस को डिवाइड करेंगे तो आ जाएगा दस। अब आपको यहाँ पर क्या करना है, ये दस से अगर आप इसमें गुना कर देंगे और इसमें गुना कर देंगे तो गुना मैं कर लेता हूँ, यहाँ पर हो जाएगा चालीस और यहाँ पर हो जाएगा दस। कहने का मतलब है कि ये जो दस आया है ये पंद्रह वर्ष पहले का आया है, तो पहले से आपको आना है वर्तमान में। तो मैंने बताया था कि आपको जोड़ना होगा, तो कितना जोड़ना होगा, यानी कि ये पंद्रह वर्ष पहले का है तो इसमें आपको पंद्रह जोड़ना होगा, तब आपको वर्तमान का निकलेगा। तो दस में पंद्रह जोड़ेंगे तो हो जाएगा पच्चीस, आंसर आ गया है। अगर आप यहाँ पर आएंगे तो ये चालीस आया है पंद्रह वर्ष बाद का, तो बाद से वर्तमान में आएंगे तो क्या होगा, इसमें घटाना होगा, तो इसमें आपको पंद्रह घटाना होगा, पंद्रह घटाएंगे तो यहाँ पर भी आपको पच्चीस ही मिलेगा। राइट आंसर आ गया है, कोई डाउट नहीं है। सबसे पहले सीखने का प्रयास करिए, अगर एक बार सीख लेंगे समझ लेंगे फिर कभी कोई दिक्कत नहीं होगा। तो 25 वर्ष राइट आंसर है। मैं दूसरा तरीका भी बता देता हूं। अगर आप इसको मान के चलेंगे कि मान के चलते हैं वर्तमान में उम्र एक्स एक्स है, मैंने एक्स मान लिया वर्तमान में, तो 15 वर्ष बाद कितना हो जाएगा, यानी कि एक्स प्लस पंद्रह हो जाएगा। तो 15 वर्ष पहले कितना था, कम होगा ना, तो क्या हो जाएगा, एक्स माइनस पंद्रह हो जाएगा। अब ये दोनों का रिलेशन को क्या बताया है क्वेश्चन में, यानी कि 15 वर्ष बाद वाला जो है वो क्या है, यहाँ पर समझिएगा, जो पंद्रह वर्ष बाद वाला है वो क्या है, यहाँ पर लिखा हुआ है पंद्रह वर्ष बाद एक आदमी उससे चार गुना बड़ा हो जाएगा, यानी कि पंद्रह वर्ष बाद वाला चार गुना है। तब यहाँ पर आप एक इक्वेशन बना लीजिए, x माइनस पंद्रह बराबर x प्लस पंद्रह, ठीक है। तो ये चार गुना है तो बराबर करने के लिए इसको आपको चार से गुना करना होगा, ये तो आपने सीखा होगा। तो इधर में आपको चार से गुना करना होगा तो बैलेंस हो जाएगा। तो चार एक्स गुना कर लेते हैं और पंद्रह चौके साठ, इधर में एक्स प्लस पंद्रह हो गया। कैलकुलेशन करेंगे, ये एक्स को इधर में लाएंगे तो चार एक्स के साथ घटेगा तो यहाँ पर थ्री एक्स होगा, और यहाँ पर पंद्रह चौके साठ था, यहाँ पर सोलह लिख दिया मैंने, गड़बड़ मिस्टेक कर दिया। तो ये साठ को उधर में ले जाएंगे तो प्लस में होगा, पंद्रह के साथ जुट जाएगा तो कितना हो जाएगा, पचहत्तर हो जाएगा। अब तीन से काटेंगे तो पच्चीस तिया पचहत्तर आ गया राइट आंसर यहाँ पर, क्योंकि एक्स हम लोग किसको मान के चले थे, वर्तमान आयु को मान के चले थे, तो आ गया है राइट आंसर। तो इस तरीके से आपको सीखना है, समझना है। अब अगला जो प्रश्न है उसको आप समझने का प्रयास करिए, वेरी सिंपल और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। बीस नंबर में आपसे क्या पूछा है, पिता की उम्र पुत्र की उम्र की पांच गुनी है। अब यहाँ पर कब का है वो नहीं लिखा हुआ है, इसका मतलब वर्तमान का है। तो यहाँ पर जहां पर भी अगर गुना में लिखा हुआ है कि पिता का उम्र पुत्र की उम्र से इतना गुनी है उतना गुनी है ना, तो यहाँ पर आपको अनुपात बनाना है। पिता की उम्र क्या बोला है, पिता की उम्र पुत्र की उम्र की पांच गुनी। तब यहाँ पर आपको क्या करना है, फादर एक तरफ ले लीजिए और एक तरफ उसका लड़का यानी कि बेटा। तो पांच गुनी बोला है ना पिता, तो पिता के तरफ पांच ले लीजिए और पुत्र की तरफ एक ले लीजिए, ये अनुपात बन गया, ठीक है। यानी कि पिता की उम्र पांच गुनी है और ये कब का है, वर्तमान का, कुछ नहीं लिखा हुआ इसका मतलब वर्तमान का। दस वर्ष बाद पिता की उम्र पुत्र की उम्र की तीन गुनी हो जाएगी। दस वर्ष बाद पिता का उम्र तीन गुना हो जाएगा, तो पिता के तरफ आपको तीन लेना है और पुत्र की तरफ वन लेना है। ये दस वर्ष बाद का है, ये आपको इतना काम करना है। अब मैंने बोला था कि इसका अंतर और इसका अंतर बराबर है या नहीं, तो बराबर नहीं है, बराबर करना होगा। तो मैंने बोला था कि इसका अंतर को इसमें गुना करिए और इसका अंतर को इसमें गुना करिए, ठीक ना, तो बराबर हो जाएगा। तो यहाँ पर बराबर करने के लिए क्या करेंगे, पाँच और एक में कितने का अंतर है, चार का, तो चार से इसमें गुना कर देंगे और तीन और एक में कितने का अंतर होगा, दो का, तो दो से इसमें गुना कर देंगे तो बराबर हो जाएगा। अब यहाँ पर एक बार लिख लेते हैं, तो दो से गुना करेंगे, दो पच्चे दस हो गया, इसके बाद दो एकम दो हो गया, ठीक है। नीचे में चार तिया बारह और चार एकम चार हो गया। अब देखिए अंतर बराबर हो गया होगा और ये वर्तमान का है तो जीरो बगल में, और ये दस वर्ष बाद का है तो बगल में यहाँ पर दस लिख लिए, ठीक है। अब बारह में दस घटाएंगे तो दो, चार में दो घटाएंगे तो दो, यानी कि यहाँ पर दो अंतर आया। दो अंतर में इसको जोड़ के लेते हैं, मैं पहले बता चुका हूँ, तो दस हो जाएगा। तो एक अंतर में कितना होगा, दो से दस को डिवाइड करिए तो दो पचे दस, यानी कि एक अंतर में पाँच आया। अब इसी पाँच से इसमें गुना कर देंगे। अब इधर का आप भूल जाइए क्योंकि हम लोग यहाँ पर चेंज करके बराबर करके लिखे हुए हैं ना, तो इसी को लास्ट में लेके चलेंगे, इसी से आंसर मिलेगा। तो किसका किसका दोनों का निकालना है, तो ये जो अनुपात है वर्तमान का है तो दोनों का निकल जाएगा। तो पाँच से गुना करना था ना, तो दस पचे पचास और पाँच दूना दस, यानी कि एक का दस और एक का पचास कहाँ पर है, तो सी ऑप्शन सही है। इसी तरीके से सॉल्व करना है, वेरी सिंपल है। अब मैं एक प्रश्न सॉल्व करके बताऊंगा, ज़्यादा सॉल्व करके नहीं बताऊंगा क्योंकि इसी तरह का प्रश्न है, लेकिन आपको सभी प्रश्न को सॉल्व करके देखना है, तभी कॉन्फिडेंस आएगा और कॉन्सेप्ट क्लियर हो पाएगा। यहाँ पर क्या बोला है देखिए, सेम प्रश्न है, आप इसको सॉल्व करके जरूर देखिएगा और कमेंट में जरूर बताइएगा, और आंसर भी लिखा हुआ है। बाईस नंबर में आठ वर्ष पूर्व, मैं इसको बता देता हूँ इसमें, क्योंकि दोनों में आठ वर्ष, एक में आठ वर्ष पूर्व और आठ वर्ष बाद का है, इसीलिए मैं इसको बताऊंगा। इसको आप एक बार समझने का प्रयास करिए। आठ वर्ष पूर्व सुनील की आयु अपने पुत्र की आयु का चार गुना थी। आठ वर्ष पूर्व तो कौन कौन है यहाँ पर, सुनील और उसका पुत्र, यानी कि फादर, फादर और उसका सन। तो आठ वर्ष पूर्व पुत्र की आयु का चार गुनी, यानी कि फादर चार गुनी है, तो पुत्र की तरफ एक लेंगे, यही काम करते हैं। ये आठ वर्ष पहले का है। और आठ वर्ष बाद सुनील की आयु यानी कि पिता का अपने पुत्र की आयु से दुगुनी, यानी कि पिता का दुगुना हो जा रहा है आठ वर्ष बाद। ठीक है, तो पिता की तरफ दो और पुत्र की तरफ एक रखेंगे, ये हो गया। लेकिन बराबर नहीं है, आप देख लीजिए। बराबर करने के लिए क्या करेंगे, तो इसका अंतर को इसमें गुना और इसका अंतर को इसमें गुना करते हैं ना, यही काम करते हैं। तो चार और एक में कितने का अंतर है, तीन का, तो तीन से इसमें गुना कर देंगे। दो और एक में कितने का अंतर है, तो एक का अंतर होगा, तो एक से इसमें गुना कर देंगे। तो एक से गुना करेंगे तो चार एकम चार और एक एकम एक मिल गया है, और नीचे में तीन दूना छः और तीन एकम तीन। देखिए, और ये कब है, आठ वर्ष पूर्व का, और ये है आठ वर्ष बाद का। अब यहाँ पर समझिए, तो इसमें और इसमें अंतर समान हो गया ना, कितना है, छः में चार घटाएंगे दो, तीन में एक घटाएंगे दो, यानी कि दो आया। तो दो अंतर में आपको कितना लेके चलना है, ये जोड़ के, तो आठ दूना सोलह, यानी कि सोलह हो गया। तो एक अंतर में कितना होगा, यानी कि दो से डिवाइड करेंगे तो दो अट्ठे सोलह, आठ आ गया। आठ से अब यहाँ पर आपको आंसर निकालने के लिए क्या करना होगा, आठ से या तो इसमें गुना करिए या तो इसमें गुना करिए। मैं दोनों से बता देता हूँ। ऊपर वाला में गुना करेंगे तो आठ चौके बत्तीस हो गया और आठ एकम आठ हो गया। लेकिन ये कब का है, आठ वर्ष पूर्व का। तो वर्तमान का कितना होगा, पूर्व से यानी कि पहले से वर्तमान में आने के लिए जोड़ना होगा। तो आठ वर्ष पूर्व का है तो बत्तीस में आठ जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, आठ पच्चे चालीस। मतलब कि आठ से मैं गुना कर रहा हूँ, आठ का आठ, आठ दूना सोलह, आठ त्रिक चौबीस, आठ चौके बत्तीस, आठ पच्चे चालीस। तो यहाँ पर चालीस, आठ में आठ जोड़ेंगे तो सोलह, यानी कि सोलह चालीस। यहाँ पर देखिए राइट आंसर सी ऑप्शन आ गया है। लेकिन अगर आप नीचे वाला यानी कि इसमें गुना करेंगे छः और तीन में तो उससे भी आंसर आएगा, तो कितना होगा, आठ छक अड़तालीस। समझिएगा आठ छक अड़तालीस और आठ त्रि की चौबीस। अब यहाँ पर ये जो एज आया है इसमें गुना करने से ये आया है आठ वर्ष बाद का, तो बाद का आया है लेकिन निकालना है वर्तमान का, तो बाद से वर्तमान में आने के लिए आपको घटाना होगा। तो अड़तालीस में आठ घटाएंगे तो चालीस आ जाएगा, तो चालीस आ गया। चौबीस में अगर आठ घटाएंगे तो सोलह आ जाएगा, सोलह आ गया ना, तो यहाँ पर सोलह आ गया, कोई दिक्कत नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो क्लियर हो चुका होगा। इसी तरह का टोटल प्रश्न है, तो मैं सभी क्वेश्चन को एक बार दिखा देता हूं, आप सॉल्व कर लीजिएगा। तेईस नंबर में यहाँ पर देखिए, तेईस नंबर में दस वर्ष पूर्व एक व्यक्ति की आयु अपने पुत्र की आयु की तीन गुनी थी, दस वर्ष बाद पिता की आयु पुत्र की आयु का दुगुना होगी, उनकी वर्तमान आयु का अनुपात क्या होगा। यहाँ पर उम्र नहीं निकालना है, उम्र निकालने के बाद आपको अनुपात निकाल देना है, ठीक है। तो आप निकाल लीजिएगा, सेम क्वेश्चन है, बाईस नंबर के तरह था। और चौबीस नंबर में, चौबीस नंबर में क्या है इसको आप एक बार समझिए। दो भाइयों ए तथा बी की वर्तमान आयु का अनुपात एक अनुपात दो है, पाँच वर्ष पूर्व इनकी आयु का अनुपात एक अनुपात तीन था, पाँच वर्ष बाद इनकी आयु का अनुपात क्या होगा। इसको भी आप सॉल्व कर सकते हैं, वेरी सिंपल प्रश्न है, और अगर नहीं बनेगा बताइएगा। अगला प्रश्न देखते हैं पच्चीस नंबर में। पच्चीस नंबर में आपसे क्या पूछा है, राम के पिता की आयु राम की आयु की चार गुनी है, क्लियर है। पाँच वर्ष पहले उसके पिता की आयु राम की उस समय की आयु से नौ गुनी थी, राम की वर्तमान आयु ज्ञात करें। वेरी सिंपल है, इसको भी सॉल्व कर लेना है। और आगे देखते हैं टाइप फोर, टाइप फोर को बाद में पढ़ेंगे तो बिल्कुल क्लियर हो चुका होगा। कहीं पर अगर थोड़ा सा भी डाउट हो तो ज़रूर बताइएगा। देखिए यहाँ पर ये जो प्रश्न है इसको मैं एक बार बता देता हूँ। दो भाइयों, तो सबसे पहले आपको क्या करना है, लिख लेना है ए और बी, ए बी। अनुपात कितना दिया हुआ है, एक अनुपात दो। पाँच वर्ष पूर्व इनकी आयु का अनुपात कितना है, एक अनुपात तीन। ये पाँच वर्ष पूर्व का है और पहले वाला वर्तमान का है, ये ध्यान दीजिएगा। तो जहाँ पर भी वर्तमान का अनुपात है उसके लिए आपको जीरो लिखना है। अब देखना है कि बराबर है या नहीं, बराबर तो नहीं है, तो इसका अंतर कितना है, तीन और एक का अंतर दो, तो दो से गुना करेंगे, दो और एक में अंतर एक, तो इसमें एक से गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, तो दो, दो दूना चार और नीचे में एक और तीन एकम तीन, यानी कि एक अंतर आ रहा है। तो एक अंतर में कितना लेके चलना है, इसको जोड़ के ना, तो जोड़ेंगे जीरो पाँच तो पाँच ही होगा, तो पाँच, एक अंतर में पाँच डायरेक्ट आ गया है। तब क्या करेंगे, यहाँ पर हम लोग बराबर कहाँ पर किए, इसको किए हैं ना, और ये वाला ऊपर वाला वर्तमान का है, अगर इसमें गुना कर देंगे पाँच से तो दोनों का उम्र निकल जाएगा। तो पाँच दूना दस और पाँच चौके बीस हो गया, ये वर्तमान का आया है। लेकिन पूछा है पाँच वर्ष पूर्व इनकी आयु, पाँच वर्ष बाद इनकी आयु का अनुपात क्या होगा, तो पाँच वर्ष बाद ये वर्तमान का है तो पाँच वर्ष बाद कितना होगा, पाँच जोड़ना होगा, तो ये हो जाएगा पंद्रह और यहाँ पर ये हो जाएगा पच्चीस। अनुपात में निकालना है तो काट दीजिए, तो पाँच तिया पंद्रह और पाँच पच्चे पच्चीस, ये आ गया है अनुपात, यानी कि पाँच वर्ष बाद दोनों का अनुपात ये हो जाएगा। तो देखिए कहाँ पर है, पाँच अनुपात तीन अनुपात पाँच, यानी कि सी ऑप्शन सही है। इसी तरीके से आपको सॉल्व करना है। बिल्कुल समझ में आ गया होगा, मैं आशा करता हूं कि कहीं पर आप लोगों को डाउट नहीं होगा। अगर डाउट होगा तो ज़रूर बताइएगा, मैं फिर से समझाने का प्रयास करूंगा।